हिन्दू बेटी को जिहादी ने सताया, गुस्से में भड़के CM Yogi, जिहादी को लगाया ठिकाने, एक्शन से मच गया हड़कंप। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। Love Jihad समाज का एक ऐसा दानव है जिसके चंगल में फंसकर हिंदू बेटियां अपना सब कुछ खो देती है। पहले जिहादी लड़कियों को बहला फुसलाकर अपने प्यार के जाल में फंसाते हैं, अपने प्यार में पागल करते हैं और उसके बाद लड़की के साथ अत्याचार किया जाता है। इसके खिलाफ योगी की सरकार सख्त है और जिहादियों की तगड़ी से तगड़ी सजा दे रही है। जहां एक बार फिर से योगी की पुलिस ने एक जिहादी को ठिकाने लगा दिया है। तो क्या कुछ है पूरा मामला, चलिए आपको बताते हैं। Love Jihad नाम तो सुना ही होगा आपने। आए दिन हम देश में Love Jihad के किस्से सुनते हैं। Love Jihad दो शब्दों से मिलकर बना है। Love Jihad नाम तो सुना ही होगा आपने। आए दिन हम देश में Love Jihad के किस्से सुनते हैं। Love Jihad दो शब्दों से मिलकर बना है। अंग्रेजी भाषा का शब्द लव यानी प्यार, मोहब्बत, इश्क और अरबी भाषा का शब्द Jihad, जिसका मतलब होता है किसी मकसद को पूरा करने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा देना। यानी जब एक धर्म विशेष को मानने वाले दूसरे धर्म की लड़कियों को अपने प्यार के जाल में फंसाकर उस लड़की का धर्म परिवर्तन करा देते हैं तो इस पूरी प्रक्रिया को Love Jihad कहा जाता है। दिनों दिन Love Jihad के मामले सामने आ रहे हैं, जहां लड़कियों को शिकार बनाया जाता है। इसके खिलाफ कई संगठन आवाज उठाते हैं, कई राज्यों में कानून है, लेकिन इन सब के बावजूद भी इस तरह के मामले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। ताजा मामला UP से सामने आया है, जहां उत्तर प्रदेश के Banda जिले से Love Jihad का एक और मामला सामने आया। यहां एक हिंदू लड़की का निकाह करके उसे Mumbai ले जाकर इस्लाम कबूल कराया गया, उसके साथ गलत काम किया गया और मुंह खोलने पर उसे जान से मार डालने की धमकी दी गई। पीड़ित परिवार ने पुलिस में FIR दर्ज कराई तो योगी की पुलिस ने पीड़िता को बरामद करके आरोपी को धर दबोचा और गिरफ्तार कर लिया। आपको बता दें कि ये घटना सोमवार 20 मई 2024 की है और ये घटना Banda जिले के थाना क्षेत्र गिरवा की है। यहाँ 20 मई को पीड़िता के परिजनों ने थाने में शिकायत दर्ज कराई। शिकायत में उन्होंने बताया कि महुआ गांव के शकील ने उनकी बेटी को नशीला पदार्थ सुंघाकर पहले बेहोश किया, फिर उसका अपहरण करके उसे कहीं ले गया। अपहरण में शकील के साथ उसके कुछ साथी भी शामिल बताए गए। पुलिस ने तब आईपीसी की धारा 366 के तहत FIR दर्ज करके जांच शुरू कर दी।
लड़की को मुंबई से बरामद कर लिया गया है। यहीं से शकील को भी गिरफ्तार किया गया है। पीड़िता को बांदा लाकर पूछताछ की गई। लड़की ने बताया कि 20 मई को शकील ने पहले उसे कुछ सुंघाकर बेहोश किया। होश आने पर पीड़िता ने खुद को एक ट्रेन में पाया। शकील भी साथ में था। उसने मदद मांगने पर मार डालने की धमकी दी और अपने साथ मुंबई ले गया। यहाँ लड़की को एक मस्जिद में ले जाया गया। मस्जिद में पीड़िता को इस्लाम कबूल कराया गया। इसी जगह लड़की का नाम इकरा रख दिया गया। इसके बाद शकील ने पीड़िता से जबरन निकाह करके बलात्कार किया, गलत काम किया। पीड़िता के परिजनों ने बताया कि लड़की की मानसिक हालत ठीक नहीं है। शकील ने लड़की से निकाह करने के बाद उसे फोटो और निकाहनामा की तस्वीर भी Social Media पर वायरल कर दी थी। विश्व हिंदू परिषद ने इस घटना को Love Jihad बताते हुए प्रशासन से कड़ी कार्रवाई की मांग की है। वहीं पुलिस ने मीडिया को बताया कि पीड़िता की बरामदगी के बाद केस में उत्तर प्रदेश धर्म परिवर्तन प्रतिषेध अधिनियम और रेप की धारा 376 बढ़ाई गई है। शकील को जेल भेज दिया गया है। घटना में शामिल अन्य आरोपियों की संलिप्ति की जांच की जा रही है। वहीं सिर्फ एक मामला नहीं है, ऐसे ही जिहादियों से जुड़े मामले आए दिन सामने आते हैं, जहां अब आधुनिक तरीकों से भी लड़कियों को जाल में फंसाया जा रहा है। जिहादी नए-नए और अलग-अलग तरीके लेकर आते हैं ताकि लड़कियों को फंसाया जा सके। कुछ दिन पहले एक मामला यूट्यूब से जुड़ा हुआ सामने आया, जिसमें अब यूट्यूब स्टार बनने का लालच देकर हिंदू लड़कियों को शिकार बनाया जा रहा है। दरअसल उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में जिशान नाम के एक मुस्लिम युवक पर Social Media के माध्यम से हिंदू लड़कियों को फंसाने का मामला सामने आया। जिशान लड़कियों को यूट्यूब पर फेमस करने का लालच दिया करता था। इस मामले का खुलासा तब हुआ जब सोमवार 20 मई 2024 को आरोपी एक नाबालिग हिंदू लड़की को लेकर ही भाग गया, फरार हो गया। इसके बाद पीड़िता के पिता ने हिंदू संगठन के सदस्यों के साथ मुलाकात की और थाने जाकर FIR दर्ज कराई। आपको बता दें कि ये पूरा मामला मेरठ के मेडिकल कॉलेज थाना क्षेत्र का है। यहाँ 20 मई 2024 सोमवार को पीड़िता के पिता ने थाने में तहरीर दी है। वहीं इससे पहले एआई यानी कि artificialintelligence से जुड़ा भी मामला सामने आया था, जहां उत्तर प्रदेश के बरेली जिले में कॉलेज की एक हिंदू छात्रा को इस्लाम कबूल करके निकाह करने की धमकी दी जा रही थी। धमकी देने वाले आरोपियों के नाम फैजाल और आमीन बताए गए। पीड़िता को उसके व्हाट्सएप नंबर पर ब्लू फिल्में भी भेजी गई, गंदी फिल्में भेजी गई। इसी के साथ AI Tool की मदद से छात्रा का अश्लील वीडियो बनाने की बात भी सामने आई। लड़की के पिता शिकायत करने के लिए फैजाल के घर पहुंचे तो फैजाल के घर पर उसके अब्बा अमीन मिले। अमीन ने अपने बेटे की गलती कबूल करने के बजाय लड़की के पिता को ही गंदी गंदी गालियां देना शुरू कर दिया। इन गालियों के साथ शिकायतकर्ता को जान से मार डालने की धमकी भी दी गई। अपनी शिकायत में पीड़ित ने फैजाल और उसके अब्बा आमीन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने की पुलिस से मांग की है। पुलिस ने फैजाल और उसके अब्बा को FIR में नामजद किया है। पुलिस ने सोमवार 20 मई 2024 को FIR दर्ज करके जांच भी शुरू कर दी। इन दोनों पर आईपीसी की धारा 504, 506 और तीन सौ चौवन गौ के अलावा आईटी एक्ट के सेक्शन सड़सठ के तहत कार्रवाई की गई है। पुलिस मामले की जांच और अन्य कानूनी कार्रवाई कर रही है। वहीं आपको बता दें कि देश में Love Jihad के मामले सामने आ रहे हैं। Love Jihad के मुद्दे को श्री राम सेना के प्रमोद मुथालिक ने उठाया था। Love Jihad को लेकर बड़े पैमाने पर चर्चा साल 2000 में शुरू हुई, लेकिन आजादी के पहले भी ऐसी कई मामले सामने आ चुके थे। एक समुदाय विशेष के लोग दूसरे समुदाय की लड़की को गलत पहचान बताकर प्यार करते हैं और उसके बाद उन लड़कियों पर अत्याचार करके उनका धर्म परिवर्तन कराया जाता है। ऐसे मामलों को Love Jihad का नाम दिया जाता है। इन मामलों को लेकर कई राज्यों की सरकारों ने कड़े कानून बनाने की पहल की। इस कड़ी में हम आपको बताएंगे कि आखिर Love Jihad को रोकने के लिए देश में क्या कानून है। देश के कई प्रमुख राज्यों ने Love Jihad को रोकने के लिए कानून बनाया है। आपको बता दें कि Love Jihad को लेकर भाजपा शासित तीन राज्यों में कठोर सजा का प्रावधान है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और हिमाचल प्रदेश ने Love Jihad को रोकने के लिए कानूनी प्रक्रिया को अपनाया है। सबसे पहले देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश की बात करें तो UP में Love Jihad पर कानून के मुताबिक धर्म परिवर्तन के लिए इच्छा संबंधित घोषणा पत्र जिला मजिस्ट्रेट के पास 60 दिन पहले देना होता है। यदि इसमें कोई दोषी पाया जाता है तो Love Jihad कानून के तहत गैर जमानती धाराओं में मामला दर्ज करने और 10 साल की कड़ी सजा का प्रावधान है। वहीं मध्य प्रदेश में भी UP की तरह ही ये नियम 60 दिनों का ही है। इसमें धर्म परिवर्तन के लिए इच्छा संबंधित घोषणा पत्र जिला मजिस्ट्रेट के पास देना होगा और जांच के बाद ही ये धर्म परिवर्तन और शादी मान्य और वैधानिक होगी। वहां भी दोषियों को गैर जमानती धाराओं में मामला दर्ज करने और 10 साल की सजा का प्रावधान है। हिमाचल प्रदेश में सरकार ने धर्म परिवर्तन के लिए इच्छा संबंधित घोषणा पत्र जिला मजिस्ट्रेट के पास जमा करने की अवधि 30 दिन की रखी है। इन 30 दिनों में जांच कर सुनिश्चित किया जाएगा कि ये धर्म परिवर्तन स्वेच्छा से हो रहा है या नहीं। यदि इसमें कोई दोषी पाया जाता है तो दोषी को 1 से 5 साल तक की कैद हो सकती है। देश के कई राज्यों में कानून होने के बावजूद भी जिहादी अपनी गंदी करतूत को अंजाम देते हैं। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश के साथ कई राज्यों में Love Jihad और जबरन conversion कराने के खिलाफ कड़ी से कड़ी सजा का प्रावधान है, लेकिन फिर भी ऐसी घटनाएं लगातार देश में बढ़ती ही जा रही हैं। ऐसे में कानून को और कड़ा करने की जरूरत है, सख्त करने की जरूरत है, जिससे कि जिहादी मासूम लड़कियों को फंसाने से पहले 100 बार सोचे और सोचे तो उनकी रूह कांप जाए और लड़कियां ऐसे लोगों के जाल में फंसकर अपनी जिंदगी ना खराब करें। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं।
पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।